शिरी महाबाते खिल्ल भागे त्री सब्तितमों ध्याय में रकुनी देवी की भगवान शिरकिष से पुत्र के लिए प्राथना और भगवान जी का उन्हें आश्वाशन देते हुई के लाश जाने का विच्छार प्रगट करना जन्मेजी ने पुछा मुने देवताओं के भी देवता सर्व्यापी भगवान जिनाधन किसलिए शंकर्दी के निवास्तान के लाश शिकर पर गे थे तबस्या में बड़े चड़े तत्व दर्शी नारद आदी मुनियों ने ही वहाँ नील लोहित वरन वाले कल्यानकारी महादेव जी का दर्शन किया था हमारे सुन्ने में ये भी आया है कि पूर काल में उत्तम तप करते हुए देवादी देव केशब ने वहाँ शंकर्दी का पूजन किया था वहाँ दोनों प्राथन देवता जिकदीशत शिरी हरी और हर ने एक दोश्रे का दर्शन किया था इंद्र आधी देवतान ने महा आकर के भगवान शंकर्द तता शिरी हरी की अर्चना कि थी कहते हैं कि वह दोनों महाने देवता एक ही हैं किन्तों दो सवरूप में भक्त हो गी हैं उनका आत्मा सवरूप एक ही है तो भी कारे बेच से बिन-बिन शिरी धारन करते हैं दोनों ही जगत की उत्पत्ति के कारण हैं और दोनों ही शिष्टी पालन और संहार करने वाली हैं वे प्रस्पर समा मिश्टोकर के जगत के पालन करन में स्थित रहते हैं उत्तम रत्त के लाश पर एकत्तर हुए उन दोनों का जैसा वितांत हो वो बताईए उन दोनों पर शौत्म को देख करके रिशियों ने कैसी चेश्टा की ये सब वितांत पोर नुप से बताने की किर्पा करें विप्रवाद सर्व्यापी पापहारी प्रातन पुरुष और विजेशील सचिदानन सरोग श्रीकिष्ण जिस परकार के लाश परवत पर गे और सर्प में आभूशों से विभूशित भवाण शंकर्जी ने जिस परकार उनका शाक्षाकार किया ये सब मुझे यतन पूरग ठीक ठीक समझाईए शंपायन जी कहते हैं राजन नार्श रिष्ट भगवान श्रीकिष्ण जिस परकार के लाश परवत पर गे जिस परकार उन्होंने दिवेशर विश्वाहन भगवान शंकर्जी का दर्शन किया जिस तरह वे तपस्या में सलक्न हुए जिस परकार वे वहां घटित हुआ वे सब सावधान हो करके सुनो भगवान वेद्वियास ने ये परसंग जिस परकार मुझस से कहा था उसी परकार मैं गरुडवाहन भगवान किश्व को नमश्कार करके अपने बुद्धि और शक्ति के अंसार कमुँगा उत्तवरत का पालन करने वाले नरेश तुम यतन पूरक सुनो जिसमें सिवा करने का भाव ना हो जो निर्शंश तथा तपस्या से दूर रहने वाला हो और जिसने कुछ भी अध्यन ना किया हो ऐसे परश को पुन्यात्मा विद्वान इस पित्र परसंग का उपदेश कभी नहीं दे विशे सर्गप्रद यिशोव वद्धक धन की प्राप्ति कराने वाला तता सदाही बुद्धी की सुध्धी करने वाला है यह व्यक्रश मुशन की एकटा वेद्वा पुन्य आत्म पुर्षों के लिए सदा ही चिंतन करने योग्या है। अनेक आरण्यक गरंथों अपनी शोदों ने इसका अन्मोधन किया है। वेड़ प्रायन नारत आधी तपधन्मनी नित्य इसका सेवन चिंतर करते हैं। भगवान विश्णु और शीव दोनों कल्यानकारी देवताओं के किलाश परवत पर एकत्र होने का यहे अत्यन्त अध्वद वर्तांत परम पुन्य में है। राजन नरक आधी अस्वर समोहों तथा अन्याने राजाओं के मारे जाने पर जब थोड़े से ही शत्रू शीष रहे गे उन दिनों विरिश्णी वंशियों के साथ द्वार का पुरी में निवास करते हुए सर्व समर्थ जगनात पुर्श तम्शिरी हरी पिर्थी का सदा शाषण करने लगे भगवान श्रीकिष्णा रुक्वनी देवी से सहियत तो करके उस नगर में निवास करते थे एक दिन की बात है जग्दीशर श्रीकिष्णा प्रिती मती रुक्वनी देवी के साथ रात में यतवचित विहार करते हुए पर संता पुरक सो रहे थी उस सम में आप भुष्ण से विभूशित हुए रुक्विनी देवी ने भगवान जी से कहा देवेश्वार माध हो मैं आपसे अनंद दायक पुत्र प्राप्त करना चाहती हूँ प्राभू मैं पुत्र आपके ही समान रुकवान बन्वान प्रकर्मी टपन धी तथा विरिश्णी कुल का निता हूँ मैं समी शास्त्रों के अर्थ ज्यानमेन पुन तथा राज विद्या भ्रम विद्या के ज्याताओं में अग्रगन्य हूँ सत्पुत्ष्व में श्रिष्ट पति देव आम मुझे ऐसे ही गुनों से संपन पुत्र पर दान कीजिए आप में सदाही सब कु जो आपके भृत्य हैं सदा नियम पुरक आपकी सिवा में मन लगाए रखते हैं उन्हें आप विष्ट वस्तो पर दान करके इसके लिए तो कहना ही क्या है देव देव जिगत पते जिनार्दन यदि मैं आपकी भक्त हूँ और आपका मुझे पर अंग्रे हैं तो आप प्यारी रानी रकुनी देवी के ऐसा कहने पर रुकमी के शत्रो यदकुल तिलक देव देवेशर यादव पती श्री किष्णे रुकमी से ये सम्योचित बात कही भामनी तुम जैसा चाती हो वैसा ही पुत्र मैं तुमें परदान करूँगा देवी तुम सदा ही मेरी भक्त हो इसमें कुछ विचार करने की अविश्यक्ता नहीं है मैं अवश्य तुम्हें शत्रु नाशक पुत्तर पर दान करूंगा गरस्त पुरुश पुत्तर द्वारा उन लोकों पर विजय प्राब पाता है जो पुरुशों को उनकी इच्छा के अंसार फाल देने वाले होते हैं नरक पुत्त नाम से विख्यात है दुख को भी नरक की माना गया है उस पुत्त नाम के नरक या दुख से वेह पिता मता का परितान करता है इसलिए सारा जगत इस लोकर पर लोक के लिए पुत्त के विलाचा रखता है पुत्तरवान पुरुष के लिए अनंत शुब लोक विद्यमान है पती ही गर्व बन करके पती के भीदर प्रवेश करता है उस गर्व की वेह माता जन्नी होती है उसके गर्व में नूतन शीर धार करके वे पती पुना दस्य मास में जिनम लिता है। पुत्रवान को देखकर इंद्र भी डत्ते हैं, वे सूचते हैं पता नहीं ये मेरे किस वैभवकाव भोग करेगा। पुत्र हीन मनुश्य पुन्य लोकों को नहीं पाता है। पुत्र पैडा करने की अपेक्षा तो बांज रह जाना ही अच्छा है। पुत्र नरक में गिराता है और सुपुत्र से स्वर्ग भी सुलब होता है। अटा विने शील विद्वान और द्यालु सत्पुरुष की इच करने चाहिए। विद्या से विने की प्राप्ति होती है। पुत्र की कामना वाला प्रतंशील विद्वान प्रुष विद्या युक्त परम धार्मे के पुत्र पाने की इच्छा करे। मैं तुम्हें विद्वान एम परम धर्मात्मा पुत्र परदान करूंगा। पुत्र क की प्राप्ति के लिए मैं अभी उत्तम पर्वत के लाश को जा रहा हूं वहां नीलोहित वर्न वाले महान देवता भगवान शिंकरजी की उपासना करके प्राणियों के हित्में तत्पर रहने वाले भगवान शीव से तुमारे लिए पुत्र प्राप्त करूंगा तपस्या और भ्रहमचर अपालन के द्वरा सब के उत्पादक का विनाशी अजन्मा सर्व्यापी आदी देव विरुपाक्ष भगवान शिंकर को संतुष्ट करके मैं उनसे पुत्र होने का वर्द प्राप्त करूंगा मैं आज ही अविनाशी भगवान शिंकर का दर्शन करने के लिए जाऊंगा मेरे द्वरा कियेगे तब से संतुष्ट वकर के वे मुझे पुत्तर देंगे वहाँ जाकर के उमा सहित महादेवी जी को नमशकार करके उन्हें संतुष्ट करूंगा वहाँ पोचने से पहले मैं मुनियों द्वरा सेवित तपव में पुन्या भवी बद्री में प्रविश करूंगा जो अगरी होत्तर के धौं से व्यापत है मैं दिवय भवी सदा गंगा जी के जल से प्लावित रहती है वहाँ पशू और पक्षियों के समधाई सब बोर विचते हैं और सेंक्रों सिंगों तथा व्यागर भरे रहते हैं यह स्थान वेर के फलों से परिपून है वानर वहाँ के विरिक्षों की को कम पित करते रहते हैं वहां के विशाल विरिक्षों पर बैत की लताएं फैली हुई हैं जहां तहां केलों के बगीचे उस स्थान की शुबा बढ़ाते हैं वेद के तात्विक अर्थों का विचार करने में निपुन वेद के सुनिश्चित सिध्धात के ग्याता और परमान कुशल मुनी सदा वहां निवास करते हैं वहें एक मातर देती या तत्व है यही परमारत है इस परकार मन से निश्चित करने वाले सिद्धात प्रायन सिद्ध जान जहां तहां उस भूमी की उपास ना करते हैं इति हास पुरान के ग्याता महिद शी जो शीर चोड़ने के माद सर्ग लोग को जाने वाले हैं उस भूमी का सेवन करते हैं इस परकार उस पर सिद्ध पुन्य स्थरी देव एम विशाल बद्रिपुरी को जाऊंगा ऐसा कह करके देवादी देव भगवान जनार दन चुप हो केलाश यात्रा विश्ट त्यत्रवा अध्याय पौर न हुआ भगवान चिरकिश का यादव सभा में अपनी केलाश यात्रा का विजार प्रगट करते हुए नगर की रक्षा के लिए याधों को सावधान देने का आदेश दिना वे शंपाई जी कहते हैं जिन मेरे जब रात वीती और परभात हुआ तब भगवान शिरकिश ने अगरी होत्र करके मंगला चार के पश्चार ब्रामनों को उत्तम दक्षनाई दे करके उन्हें बहुत सी गुँए दी और उन्हें शिरेष्ट दिवज़ा को नमश्कार करके जगतपती शिरकिश ने आस्ता मंडप अर्थात सवाभवन में प्रवेश किया वहां महान सिंगासर पर बैट करके उन्हें ने समस्त वरिष्टी वंशी वीरों को बुलाया बलबद्र, साथकी, कित वर्मा, शुक, सारन, राजा अउगरसें तता उन्हें महांपत धीवान एम निती शास्त्र के महान पंडित उद्धव को भी बुलाया, जिनके बुद्धी का आश्रे लेकर के समस्त यादव सुख में रहते थे। एम विर्ष्ट्री वंशी के परमुख वीर्थे उन उद्धव को तता अन्य यादवों को भी बुला करके भगवान श्रीहरी ने उन सब से कहा समस्त यादव मेरी बाते सुने, मेरे पिता के मित्र उद्धव जी आप ही मेरा बचन सुनिये, निरिश रुगरसेंड बाले का वालमे से लेकर के अब तक दुस्टों का संहार करने के लिए मेरे द्वारा जो प्रेतन हुआ है उसे आपने पर्त्यक्ष देखा है। यादवो, बाले वस्ता में बालक रूपे मैंने पूत्रा को मारा किशी का संहार किया, गुवर्धन परवत उठाया और गवों की रक्षा की। मुझे देवताओं के आगे खड़ा करके देवराज इंदर ने मेरा अविशेक किया, मेरे हाथ से कंस मारा गया और चानोड तथा मुष्टिक का भी संहार हुआ, महराज उगरसेन का अविशेक हुआ और मैंने द्वार का पुरी का नाम निर्वान किया। अन्य बल्वान पर नरेश भी मेरे द्वरा मारे गई, यादों और राजन जो वीर राजा जरादसंद था, उसका भी मैंने बल्वान भीम सेन्द के द्वरा बालपूरा का दमन किया। मेरी नितिके उनसार ही जरादसंद का संहार हुआ। गुमान्त परवत से जाते समय मैंने युद्धमे राजा शीगाल का वद्ध किया। और वह जो वीर दुरात्मा दानव नरकासु था, वह भी मेरे हाद से मारा गया। शत्री शिरमनी यादो, इस परकार मैंने इस लोग को निश्कंटक शत्रोवी हिन बना दिया है। मैं बनवानों का नीता और मुझसे सदा द्विश रखने वाला है राजिंद्र पॉन्टरक द्रोनाचार का शिश्य, बनवान, ब्रामन बिता, रन करम कुशल, शाष्टरग्य, नीतिवान, सब का शाष्षात नीता, यतनशील, योधा और दूसरे परसुदाम की बाती यु यदि वे थोड़ा सा भी छित्र पा जाए, तो युद्ध के लिए उत्य धोकर के द्वार का पुरिको स्ताने लग जाए। शेष्ट नेशो, पॉंडर देश का राजा, राजा पॉंडर थोड़े से साध्रों द्वारा वश्ष में आने वारा नहीं हैं, अता है आप लोग स्दा धनुश ले करके युद्ध के लिए तियार खड़े रहो। जिससे यदुकल की निवास भूमी द्वार का पुरी को वे राजा पॉंडर क बादा नहीं दे सके। रेशो, मैं किसी कारणवाश के लाज़ परवत को जाऊंगा, वहाँ जाकर के समस्तर परानियों की उत्पति और पालन करने वाले भगवान छिंकर का दर्शित करना चाहता हूं। जब तक मैं लोट के नहीं आऊं, तर तक आप लो, यहां नगर की रक्षा के लिए सततसाब धान रहें। यदि राजेंद्र पॉंड्रक ये जाननेगा कि मैं द्वारकापुर्वी में नहीं हूं, तो मैं अवश्य आकरण करेगा और इस नगरी के साथ युद्ध छेड़ देगा। राजेंद्र गान, मैं तो ऐसा मानता हूं कि पॉंड्रक इस पुरी को यादों से सुनी का सकता है। आता है, आप लोग खड़क, पाश और फश से लेकर के युद्ध के लिए सदा तयार रहें। पाशानों तथा आकरशन करने वाले अपने यंत्रों के द्वारा आप लोग सदा सन्नद रहें। बड़े-बड़े फाटकों की किवाड़े बंद करके यतनपूरक पुरी की रक्षा करें। नगर से बाहर जाने आने के लिए एक ही सदा बड़ा फाटक काम में लाया जाए। जो बाहर जाना चाहते हों, वे राजा की मुद्रा पास लेकर के उनके साथ जा सकते हैं। जिसके पास राजा की मुद्रा ना हो वह द्वार पाल के देखते देखते नगर में परवेश न तब तक ऐसी ही व्यस्ता रहेगी, इस बीच में शिकारक होना, खेलना बंद कर दिया जाए, नगर से बाहर जाकर के क्रिडा ना की जाए, गमन, अगमन के समय, सदा अपने और प्राय की पहचान की जाए, जब तक मेरा आना ना हो, तब तक किसी तरह व्यवस्ता करनी चाहिए समस्त याद होने ऐसा कहकर के बगवान श्री किष्ण ने पुना साथकी से इस परकार कहा, इस परकार शेम मा भारत के खिल भाग हरी वंच के इंतरगाद, विश्य पर में श्री किष्ण के लाश यात्रा विश्य के चो तर्मा अध्धाय पोर नहुआ श्री महाभात पे खिल भागे, पंच सब्तितमों अध्धाय में भगवान श्री किष्ण की साथकी और उध्धाव से नगर की रक्षा के विश्य में बाद चीत, तथा बलराम और स्यादों को भी रक्षा का भार सूप करके उनका किलाश यात्रा के लिए उद्यत होना श्री भगवान जी बोले यो दहामे शेष्टे साथ के मेरी बाद सनो तुम स्यमा कवच्च पैन करके तलवार, सदा, गदा और धनुश्य हाथ में लिए नगर की रक्षा के लिए फ्रतन शील रहो ये दो कुल तिलक पर भाव शालिवीर द्वार का पुरी बहु संक्य के शत्रियों की निवास भूमी है तुम यतन पूरत खड़े रहो और इसकी रक्षा करो तुमें रात भर नीद नहीं लेनी चाहिए शाष्ट प्राइन साथ के आज से तुमें शाष्ट्रों की व्याथ्या में भी नहीं लगना चाहिए विरिष्टी मंश का पालन करने वाले वीर आप तुमें वादियों के साथ वाद भी नहीं करना चाहिए वीर तुम योधा, बल्वान, ज्यान्वान और धनुर्वेद नामक उपवेद के विद्वान हो अता ऐसा पलितन करो जिससे यह पुरी उपहास का पात्तर नहीं बने तो साथ की बोले जिनार्दन, मैं यता शिक्ति आपके इन वच्छनों का पालन करूँगा जगनात, मुझे सदा यतन पूरत आपकी आज्या को शिरुद्धारे करना चाहिए माधव, मैं भृत्य की भांति बल्दाम जी की आज्या का अनुसरन करूँगा जब तक आपका आना होगा, तब तक मैं यतन पूरत पुरी की रक्षा में लगा रहूँगा गुबिंद, माधव, यदि आपकी किर्पा मुझे पर बनी रहे तो रन भूई में शत्रों का दमन करने के लिए कौन सब ऐसा कारे है जो मेरे लिए दुस्सात देगो यदि इंद्र, याम, कुबेर, अथ्वा, पास्थारी, वरुन भी युद्ध के लिए आ जाएं तो आपकी किर्पा से इन सब पर विजय पा जाऊंगा फिर नेप्षेष्ट पॉंट्र को प्राजित करना कौन बड़ी बात है अरे जाए अपना वेह कारे कीजिए मैं सतत साथ धान रहूंगा तत पचात कमलने शिरिकिष्ट ने पुना उधाव से इस परकार कहा उधाव जी मेरी ये बात सुनिए और इसका प्रेतन पूरक पालं कीजिए राजिंद्र आपको अपने निती से द्वार का पुरी की रक्षा करने चाहिए तात आप सदा साथ दान रहें और इस विशे में हम लगों की साहिता करें इसमें यहां सब बाते कहने में मुझे बड़ा संकोच होता है जो सब परकार से विद्वान में पारंगत हैं उन सब के आप ही निता हैं कौन में धावी पुरुष आप जैसे विद्वान के समक्ष कोई बात कह सकेगा जो करने योगे कारे हैं उसे आप जानते हैं जो सर्थान नहीं करने योगे हैं मैं भी आप से अज्यात नहीं है अता विरिष्णि मज़ का पारण करने वाले तात मैं इस समय कुछ कहने से वीराम लीता हूँ मुदा बोले गौबिंदर प्रभू मेरे प्रतियाप के मुझसे ये कैसी बात निकल रही है आओ ये मेरे लिए परसंता की बात है किन्तो ये आपका ऐसा ही इस रूप में प्रकट हुआ है ये आपका प्रेम ही ऐसा है जगनात मैं समयता हूँ कि ये हम मुझ पर आपकी कृपा का विस्तार ही व्यक्त हुआ है केशव जिस पर आप परसंद होते हैं उसमें कौँसा कौँसी विशेष्टा नहीं है आप समस्त जगत के पर धानता, शरश्च्ता और संहारक हैं आप इस समस्त कारियों के कारण वक्ता, श्रूता और परमानवीता हैं ब्रह्मग्यानी मुनी आपको ही ध्याता, ध्यान और धेरुक में जानते हैं आप देव द्रोहियों को जीतने वाले और सर्गवासियों के रख्षक हैं हमारे तो आप ही स्वामी और संड़क्षन है इसलिए हम जी रहे हैं और हमारे शत्रू मारे गे हैं यही मेरी निती है और इसी को मैं जवानता हूं क्योंकि आप ही निती के निता है वेद सवरो परमात्मन कहिए इस समय आपके सिवार दूसरा कौन निती मार्ग का दर्शन कराने वाला है मेरा तो ये निचित विचारा की आप ही समस्त कारियों की निती है इस निती मार्ग में परवेश करना बहुत ही कथीन है ऐसा निति ग्यप्रुश कहते हैं जिनादन चार परकार की नीति बतलाई जाती है साम दान दंड और भेद मुनिश्यों के निघरे दूसरों के द्वारा अपना अवरोध और अवध्रे अपने द्वारा दूसरों का अवरोध होने पर सदा इनी चार नीतियों का परियोग होता है अरे जो दंड निये दुर्बल हो उन शत्रों के बती नीतिक के पुरिशे दंड नीति के ही परियोग की चाकते हैं और नीति की समता होने पर अर्थात शत्रों के अपने समान बलचाली होने पर उसके प्रती साम नीति का ही परियोग अभिष्ट माना जाता है शत्रु बल्वान हो तो उसके प्रति दान नीती का प्रियोग उचित होता है अथात उन्हें कुछ भेट दे करके शांत कर देना विश्यक समझा जाता है जहां साम, दान और दंड इन तीनों नीतियों की पहुंच ना हो सके वहां महान भेट का प्रियोग करना चाहिए यह नितिय पर्षो का मत है उन-उन सभी नीतियों में विद्वान प्रुष आपको ही पर्मान मानते हैं आपने जिस अफसर पर जैसी नीति का प्रियोग किया है वहां वही उचित्ता ऐसे लोगों का मत है यहां बहुत कहने से क्याला, सारा ज्यान आप में ही सर्मर्ट जिता है। इसके बाद वेपुना बलरामजी से बोले भीया आपको परमार नहीं करना चाहिए। काही अफसर नहीं होता प्रभू आप सदा यतन पूरा के द्वार का पुरी की रक्षा करीजिए। हमें उपहास का पातर ना बनना पड़े। ऐसा प्यतन कीजिए और गटा लिए। सदा रक्षा के लिए उद्देत रहिए। आपको सदा उत्सा बनाए रखना चाहिए। कभी उत्सा का अभाव नहीं हो इसके लिए यतन शीरत रहना चाहिए। तब बल्रामजी ने व्रिश्नी वंच अम्तंस श्रीकिष से कहा बहुत अच्छा। उनकी आगाशिर धारे करके सभी व्रिश्नी वंच अपने अपने घरों को लोटके। तब जगनाच श्रीकिष ने परवत परवत केलाश को जाने का विचार किया। इस वरकान शीम महा भारत के खिल अबाद हरीवंच के अंतरकात विश्यपर में शीकिष का केलाश यत्राविश्यक पच्चत्रवा अध्याय पोर नहुआ।